नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Weekly mock questions for UPSC prelims. आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कौन कौन सा है चेक करते हैं। सबसे पहला question, the power to create new districts और ऑल्टर और abolish existing districts rest with the. Video pause कीजिए, स्टेटमेंट्स पढ़ लीजिए, तीन सेकंड के बाद हम आंसर डिस्कस करेंगे। Now the answer is option A, state governments. देखिए, नए डिस्ट्रिक्ट्स क्रिएट करने का या फिर अबोलिश करने का या फिर एग्जिस्टिंग डिस्ट्रिक्ट्स का बाउंड्री ऑल्टर करने का जो पावर है वो स्टेट गवर्नमेंट्स के पास है। ये करने के लिए स्टेट गवर्नमेंट्स को एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पास करने की ज़रूरत है या फिर स्टेट असेंबली में एक लॉ पास कीजिए, बस उससे काम हो जाएगा। Centre has no role to play in the alteration of districts और क्रिएशन ऑफ न्यू वंस। इसमें सेंटर का कोई रोल नहीं है। ये सारी चीज़ें हमने कई बार कई वीडियोस के थ्रू डिस्कस किया है, इसलिए मैं जल्दी जल्दी बोल के जाऊंगा। वैसे दोस्तों देखिए, many states prefer the executive route by simply issuing a notification. देखिए, स्टेट असेंबली में लॉ पास करने के लिए कोई वेट नहीं करते हैं, बस एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पास करते हैं और नए डिस्ट्रिक्ट्स क्रिएट करते हैं। वही करते हैं मैक्सिमम स्टेट असेंबलीज या स्टेट गवर्नमेंट्स जो है। Now home ministry comes into the picture when a state wants to change the name of a district और ए रेलवे स्टेशन। अगर डिस्ट्रिक्ट का नाम चेंज करना है या फिर कोई रेलवे स्टेशन का नाम चेंज करना है, तब होम मिनिस्ट्री का अप्रूवल चाहिए। ध्यान दीजिएगा, नए डिस्ट्रिक्ट्स क्रिएट करने का या फिर एग्जिस्टिंग डिस्ट्रिक्ट्स अबोलिश करने का या फिर बाउंड्रीज ऑल्टर करने का जो पावर है वो स्टेट गवर्नमेंट्स के पास है। अगला question, Renke commission recently seen in the news is related to. Video pause कीजिए और आंसर बता दीजिए। Now the answer is option A, denotified nomadic and semi nomadic tribes. देखिए, इसके रिगार्डिंग एक डिटेल्ड वीडियो चैनल में अवेलेबल है, ठीक है। National commission for denotified nomadic and semi nomadic tribes, जिसे एनसीडीएनटी बोलते हैं, ये 2006 में तब का गवर्नमेंट ने कॉन्स्टिट्यूट किया था। And it was headed by Balakrishna Siddharam Renke and इन्होंने 2008 में अपना रिपोर्ट सबमिट किया था, ठीक है। तो रेनके कमीशन के बारे में काफ़ी डिटेल्ड वे में मैंने एक्सप्लेन किया उस वीडियो में, वो वीडियो आप देख सकते हो। So answer is option A. देखिए दोस्तों, जब भी मैं आपको कोई वीडियो का रेफरेंस देता हूँ तो बस आप जो कंटेंट आपको चाहिए वो Harshit Dwivedi नाम के साथ सर्च कीजिए यूट्यूब में, आपको वो वीडियो मिल जाएगा, राइट। Now अगला question, consider the following statements regarding balance of payments. Which of the statements given above is और आर करेक्ट? वीडियो पॉज कीजिए और आंसर बता दीजिए। Now the answer is option C, both 1 and 2.
देखिए क्या लिखा है, Balance of payment of a country can be defined as a systematic statement of all economic transactions of a country with the rest of the world during a specific period. देखिए एक स्पेसिफिक पीरियड में एक देश का जितने इकोनॉमिक ट्रांजैक्शंस हुआ है उसका एक सिस्टमैटिक स्टेटमेंट है बैलेंस ऑफ पेमेंट्स। अब ये जो स्पेसिफिक पीरियड लिखा है ना, यूजुअली एक साल का लेते हैं, तो एक साल के अंदर जितने इकोनॉमिक ट्रांजैक्शंस हुआ एक कंट्री का दूसरे कंट्रीज के साथ, उसे आप बैलेंस ऑफ पेमेंट बोलते हो। और ये जो बैलेंस ऑफ पेमेंट है ये हमेशा इक्विलिब्रियम में होना चाहिए, मतलब आगे पीछे नहीं होना चाहिए, ऐसे मेंटेन करना है। वैसे पूरा डिटेल्स इधर लिखा हुआ है दोस्तों। वैसे बैलेंस ऑफ पेमेंट के बारे में भी वीडियोस चैनल में अवेलेबल है, आप देख सकते हो। वैसे मैं एक्सप्लेन करने लगूंगा तो बहुत टाइम लग जाएगा। वैसे तीन अकाउंट है दोस्तों, ये आपको पता ही होगा, current account, capital account and financial account. Current account में क्या क्या आता है? Inflow and outflow of goods and services, जितने गुड्स एंड सर्विसेज का इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट्स होता है वो करंट अकाउंट में आता है। कैपिटल अकाउंट में foreign exchange reserves, investments, loans and borrowings आते हैं। फाइनेंशियल अकाउंट में रियल एस्टेट्स में जो इन्वेस्टमेंट्स होता है, बिजनेस वेंचर्स में होता है और फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स, ये सब फाइनेंशियल अकाउंट में आता है, राइट। तो दोस्तों मेरा कहने का मतलब ये है, बैलेंस ऑफ पेमेंट्स कैलकुलेशन में ये तीनों अकाउंट लेते हैं, current, capital and financial account. अगर एक अकाउंट में डेफिसिट है तो दूसरे अकाउंट में सरप्लस रखना पड़ेगा, तब जाके वो इक्विलिब्रियम मेंटेन होगा। Question number 4, consider the following statements regarding stand up India scheme. Which of the statements given above is और आर करेक्ट? वीडियो पॉज कीजिए और आंसर बताइए। Now the answer is option A, 1 and 2 only, statement 3 गलत है। स्टैंड अप इंडिया स्कीम का ऑब्जेक्टिव क्या है दोस्तों? To facilitate bank loans between 10 lakh and 1 crore. तो 10 लाख और 1 करोड़ के बीच में लोन प्रोवाइड करते हैं स्टैंड अप इंडिया स्कीम के अंडर। आप देखिए इसमें एक क्राइटेरिया है, एटलीस्ट वन एससी और एसटी बोरोवर होना चाहिए and at least one woman borrower होना चाहिए पर bank branch of scheduled commercial banks. तो शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक्स का हर एक ब्रांच में एटलीस्ट वन एससी और एसटी बोरोवर होना चाहिए स्टैंड अप इंडिया स्कीम के अंडर, और एटलीस्ट वन वुमेन बोरोवर भी होना चाहिए। तो मैक्सिमम एससी और एसटी और वुमेन एंटरप्रेन्योर्स को इस स्कीम के थ्रू प्रमोट किया जाता है। नाउ स्टेटमेंट 2 भी सही है। In case of non individual enterprises 51% of share holding and controlling stake should be held by either SC और एसटी और वुमेन एंटरप्रेन्योर। इसका मतलब क्या है? देखिए एक होता है कि इंडिविजुअल लोन लेना, अगर इंडिविजुअल नहीं एक ग्रुप ऑफ पीपल लोन ले रहा है या फिर एक क्या बोलते हैं एक पार्टनरशिप लोन ले रहा है, तो पार्टनरशिप में भी 51% शेयर होल्डिंग एससी या एसटी और वुमेन एंटरप्रेन्योर का होना चाहिए। समझ गए ना? तो मैं आपको क्या बोला था पहले, इसमें एससी और एसटी और वुमेन एंटरप्रेन्योर्स को मैक्सिमम सपोर्ट किया जा रहा है। इसलिए अगर आप पार्टनरशिप में भी लोन ले रहे हो ना, तो मैक्सिमम शेयर होल्डिंग जो है मतलब 51% जो है वुमेन या एससी एसटी के पास होनी चाहिए। और भी कुछ क्राइटेरिया है वो आप इधर पढ़ सकते हो। स्टेटमेंट 3 गलत है दोस्तों, nodal ministry ministry of finance है, ठीक है। आप देखिए क्या क्या लिखा है? The objective of stand up India scheme is to facilitate bank loans between 10 lakh and 1 crore. ये तो बेसिक डेफिनेशन है, ये सही है। सेकंड स्टेटमेंट है loans under the scheme are available for only green field projects. ये भी सही है दोस्तों। क्या होता है ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट्स? देखिए वो प्रोजेक्ट्स जो एकदम जीरो से शुरू होता है, मतलब उनके पास कोई एग्जिस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर या लैंड कुछ नहीं रहेगा, बस जीरो से उन्हें सब कुछ शुरू करना है, ऐसे प्रोजेक्ट्स को ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट्स बोलते हैं। और एक होते हैं ब्राउन फील्ड प्रोजेक्ट्स। वो क्या होता है, मान लीजिए आपने एक कंपनी खरीदा, उधर ऑलरेडी इन्वेंट्री से, एग्जिस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर से, उधर जब आप कंपनी शुरू करते हो उसको ब्राउन फील्ड प्रोजेक्ट्स बोलते हैं, वो एग्जिस्टिंग है। ग्रीन फील्ड मतलब कुछ नहीं है, आपको जीरो से शुरू करना है, ठीक है। और ये जो स्टैंड अप इंडिया स्कीम है ना, इसमें ओनली ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट्स को ही लोन प्रोवाइड करते हैं, ये भी आप ध्यान दीजिएगा। स्टेटमेंट 3 गलत है, social justice and empowerment ministry नहीं, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है nodal ministry. Question number 5, consider the following statements regarding electoral bonds. Which of the statements given above are not correct? ध्यान दीजिएगा, नॉट करेक्ट पूछा है। वीडियो पॉज कीजिए और आंसर बताइए। आई होप आपने वीडियो पॉज करके आंसर दे दिया होगा। Now the answer is option B 1, 2 and 4। देखिए ओनली स्टेटमेंट 3 सही है, बाकी तीनों स्टेटमेंट्स गलत हैं। चेक करते हैं दोस्तों। स्टेटमेंट 1 क्या बोल रहा है? Electoral bonds are instruments through which any Indian citizen or a body corporate registered in India can donate money to political parties. देखिए इधर क्या गलत लिखा है, Electoral bonds are an instrument through which anyone, anyone नहीं, only Indian citizens political parties को डोनेट कर सकता है इलेक्टोरल बॉन्ड्स के थ्रू। वैसे इलेक्टोरल बॉन्ड्स के बारे में रिसेंटली मैंने एक वीडियो अपलोड किया था, काफी इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, आप जरूर देख लीजिएगा। वैसे 2-3 वीडियोस अवेलेबल है चैनल में। सेकंड स्टेटमेंट क्या है, ये भी गलत है। वैसे electoral bonds can also be purchased using foreign currencies, गलत दोस्तों, इंडियन मनी यूज करना है। फिर State Bank of India only bank authorised है, बिल्कुल सही है दोस्तों। स्टेटमेंट 4 क्या है, all the political parties registered under section 29 of the representation of the people act 1951 are eligible to receive this bonds. ये भी दोस्तों गलत है, क्योंकि only the political parties registered under section 29A of the Representation of the People Act 1951 and which secured not less than 1% of votes in last general election. देखिए केवल रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 का सेक्शन 29 ए में रजिस्टर होने से काम नहीं चलेगा, आपको लास्ट जनरल इलेक्शन में कम से कम 1% से ज्यादा वोट होना चाहिए। बेसिकली उतना वोट्स आपको सिक्योर करना है, कम से कम 1% से ज्यादा, ठीक है, तब जाके आप एलिजिबल होगा इलेक्टोरल बॉन्ड्स के लिए, ठीक है। So answer is option B 1, 2 and 4 only. Question number 6, consider the following statements regarding United Nations Human Rights Council. Very easy question, काफी बार हमने डिस्कस किया है, आंसर बताइए।
Now the answer is option C, both 1 and 2. देखिए मैंने क्वेश्चन इसलिए इंक्लूड किया क्योंकि काफ़ी सारे न्यूज़ आ रहे हैं United Nations Human Rights Council के बारे में, क्योंकि रशिया यूक्रेन वार के चलते। पहला स्टेटमेंट क्या है दोस्तों, पहले हम एक्सप्लेनेशन देखते हैं। Human Rights Council is an intergovernmental body within the United Nation system. तो बेसिकली यूनाइटेड नेशंस का एक पार्ट है, ये प्रोटेक्शन ऑफ ह्यूमन राइट्स के लिए काम करते हैं दुनिया भर में। नाउ स्टेटमेंट 2 क्या है? The council which meets at the UN office in Geneva, Switzerland is made up of 47 UN member states who are elected by majority vote through a direct and secret ballot at the UNGA. तो UNGA United Nations Human Rights Council का जो मेंबर्स है उन्हें सिलेक्ट करते हैं। नाउ इसमें 47 यूएन मेंबर स्टेट्स है। अब इसमें जो मेंबरशिप है it is based on equitable geographical distribution. मतलब देखिए हर एक एरिया से कुछ मेंबर्स होनी चाहिए, like African and Asian Pacific area से 13 सीट्स है, Latin American and Caribbean states के पास 8 सीट्स है, Western European and other states के पास 7 सीट्स है, ईस्टर्न यूरोपियन स्टेट्स के पास 6 सीट्स है। मतलब देखिए टोटल ज्योग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन हो जाएगा इस तरह ब्रेकडाउन देने से। नाउ इसमें जो मेंबर्स है वो 3 साल के लिए इलेक्ट होता है and are not eligible for immediate re-election after serving 2 consecutive terms. इसका मतलब क्या है दोस्तों, मान लीजिए एक कंट्री का मेंबरशिप हो गया 3 साल के लिए, ठीक है, अगला इलेक्शन के लिए भी वो कॉन्टेस्ट कर सकते हैं और मतलब टोटल 6 इयर्स हो जाएगा उनका जो कंटिन्यूस टाइम है। इसके बाद मतलब 2 कॉन्सिक्यूटिव टर्म्स करने के बाद अगला इलेक्शन के लिए ये खड़ा नहीं हो सकता, मतलब मैक्सिमम एक ही टाइम पर वो 6 साल के लिए ऐसे मेंबर रह सकते हैं ह्यूमन राइट्स काउंसिल में, right. So the answer is option C, both 1 and 2. Question number 7, consider the following statements regarding supply chain resilience initiative. Which of the statements given above is or are correct? Video pause कीजिए और आंसर बताइए। Now the answer is option A, 1 only. Statement 2 गलत है दोस्तों। सबसे पहले सप्लाई चेन रिसिलियंस इनिशिएटिव मतलब क्या होता है दोस्तों? It aims to create a virtuous cycle of enhancing supply chain resilience with a view to eventually attaining strong, sustainable, balanced and inclusive growth in the Indo-Pacific region. मतलब सप्लाई चेन रिसिलियंस एक अप्रोच है जो एक कंट्री को हेल्प करते हैं अपना सप्लाई रिस्क को डाइवर्सिफाई करने में। इसका मतलब क्या है, मान लीजिए एक कंट्री दूसरे कंट्री के ऊपर कंप्लीटली डिपेंडेंट है, मतलब उस कंट्री से जो इंपोर्ट्स आता है उसी से इनका सब कुछ चलता है, उनकी पूरी इकोनॉमिक एक्टिविटी भी उस कंट्री के ऊपर डिपेंडेंट है। इस केस में क्या होगा, मान लीजिए दूसरे कंट्री में कोई आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट आ गया, कोई डिसास्टर आ गया, अर्थक्वेक आया, वोल्केनिक एरप्शन आया, तो उस कंट्री से जो इंपोर्ट्स आता था वो आना बंद हो जाएगा, तो इस कंट्री की इकोनॉमिक एक्टिविटी भी डिसरप्ट हो जाएगा। तो यही होता है जब एक कंट्री एक सिंगल कंट्री के ऊपर डिपेंडेंट रहने से। अब ये सप्लाई चेन रिसिलियंस में क्या है ना, एक कंट्री का जो सप्लाई रिस्क है उसे डाइवर्सिफाई करेंगे, केवल एक कंट्री के ऊपर वो डिपेंडेंट नहीं रहेंगे, वो चार पांच या छह कंट्रीज के ऊपर डिपेंडेंट रहेंगे। आप मतलब मैक्सिमम कंट्रीज के साथ वो अप, अपने लिए जो चीजें चाहिए वो इंपोर्ट किया करेंगे। तो ये जो सप्लाई चेन रिसिलियंस इनिशिएटिव है वही इंश्योर करने का एक प्लान है। इंडो पैसिफिक रीजन में सप्लाई चेन रिसिलियंस को और एनहांस करना with a view to eventually attaining strong, sustainable, balanced and inclusive growth in Indo Pacific region. तो ये जो इनिशिएटिव है ये जापान, ऑस्ट्रेलिया और इंडिया लॉन्च किया था। देखिए दोस्तों, सप्लाई चेन रिसिलियंस इनिशिएटिव का और एक एम ये है to reduce dependence on China amid a likelihood of rechaining of supply chains in the Indo-Pacific region amid the COVID-19 pandemic. देखिए दोस्तों, बात यह है कि कुछ कंट्रीज चाइना के ऊपर डिपेंडेंट है और चाइना क्या करते हैं आप सबको मालूम है। अगर इंडो पैसिफिक रीजन में जितने कंट्रीज है उनके आपस में जो इंटरनेशनल ट्रेड है, सप्लाई चेन है, उसे और एनहांस करेंगे तो किसी और कंट्री के ऊपर कंप्लीटली डिपेंड होने की जरूरत नहीं है। तो ये सब इसका ऑब्जेक्टिव था। इसके बारे में भी वीडियो चैनल में अवेलेबल है। अब हम स्टेटमेंट्स देखते हैं। पहला स्टेटमेंट तो सिंपल डेफिनेशन है, ये तो ठीक है। And it was launch by Japan, China and Australia, ये गलत है दोस्तों, जापान, इंडिया एंड ऑस्ट्रेलिया सही है। So statement 2 is not correct. So answer is option A, 1 only. अगला question, consider the following statements regarding Pritzker prize. Which of the statements given above is और आर करेक्ट? वीडियो पॉज कीजिए और आंसर बताइए। Now the answer is option D, neither one nor two. दोनों स्टेटमेंट्स गलत है दोस्तों। देखिए प्रिट्जकर प्राइज के बारे में, प्रिट्जकर प्राइज को नोबेल प्राइज ऑफ आर्किटेक्चर माना जाता है। वैसे दोस्तों नोबेल प्राइज ऑफ मैथमेटिक्स इधर लिखा है, नोबेल प्राइज ऑफ मैथमेटिक्स करके और एक अवार्ड को बोलते हैं, वो है एबल प्राइज। ठीक है, ये आप ध्यान दीजिएगा। Now it is an annual prize that was founded in 1979 by Jay and Cindy Pritzker and is sponsored by Hyatt Foundation. तो हयात फाउंडेशन स्पॉन्सर कर, स्पॉन्सर करते हैं प्रिट्जकर प्राइज। अब इसके लिए इस प्राइस में 1 लाख यूएस डॉलर्स भी देते हैं और एक साइटेशन सर्टिफिकेट भी देते हैं। ओनली लिविंग आर्किटेक्ट्स को अवार्ड देते हैं, मतलब पोस्टुमसली ये अवार्ड देते नहीं है। स्टेटमेंट 2 भी गलत है। 2018 में एक इंडियन आर्किटेक्ट बीवी दोषी को ये अवार्ड मिला था। अब न्यूज़ में क्यों आया था? Dibedo Francis Kere won the Pritzker prize for 2022। इनके बारे में भी हम न्यूज़ में कवर किए थे। ये किस कंट्री से बिलोंग करते हैं आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। नाउ स्टेटमेंट्स क्या क्या है? It is often referred to as Nobel prize of mathematics, गलत है दोस्तों। No Indians have been accorded, गलत है। 2018 में किनको मिला था? बीवी दोषी साहब को मिला था। Now question number 9, what are Shandong recently seen in the news? इसके बारे में भी मैंने एक वीडियो करीब 2-3 हफ्ते पहले किया था, आप मुझे आंसर बताइए।
Now the answer is option A, traditional wolf traps in the Ladakh region. देखिए Shandong basically traditional trapping pits है with inverted funnel shaped stone walls usually built near villages और herder कैंप्स। तो बेसिकली देखिए ट्रेडिशनल वुल्फ ट्रैपिंग पिट्स है जिसमें वुल्फ को पकड़ने के लिए लद्दाख में जो कम्युनिटी है वो करते हैं, इसे वो लोग शानडोंग बोलते हैं, ठीक है। तो ये न्यूज़ में क्यों आया था? The village councils have now begun creating insurance schemes as part of a pilot project launched by NCF to compensate for livestock loss to wolves. देखिए लद्दाख रीजन में लाइवस्टॉक पॉपुलेशन लॉस होता है वुल्फ्स के अटैक के कारण, ठीक है, इसलिए अब उधर के जो विलेज, विलेज काउंसिल है वो इंश्योरेंस स्कीम शुरू किया है। अगर किसी का लाइवस्टॉक लॉस होता है उसे इंश्योरेंस के पैसे मिल जाएंगे। तो आप Harshit Dwivedi नाम के साथ शानडोंग करके सर्च कीजिए, आपको वो वीडियो मिल जाएगा। तो answer is option 1। Question number 10, consider the following statements regarding black box. Black box. Which of the statements given above is or are correct? Video pause कीजिए और आंसर बताइए। Now the answer is option A, 1 only. देखिए दोस्तों, पहला तो सिंपल स्टेटमेंट है, ब्लैक बॉक्स के बारे में तो आपको पता ही होगा, एक इलेक्ट्रॉनिक फ्लाइट डाटा रिकॉर्डर है which is used to investigate the details of events immediately preceding an accident. देखिए कॉकपिट के अंदर पायलट्स के बीच में या फिर एयरक्रू के बीच में क्या-क्या बातचीत हुई, ये सब ये फ्लाइट डाटा रिकॉर्डर में रिकॉर्ड होता है। सॉरी मैंने गलत बोला, ब्लैक बॉक्स में क्या है, ये फ्लाइट डाटा रिकॉर्डर है, मतलब कॉकपिट में जितने इंस्ट्रूमेंट्स हैं वो क्या दिखा रहा था, क्या-क्या मेजरमेंट्स दे रहे थे, वो सब रिकॉर्ड होता है फ्लाइट डाटा रिकॉर्डर में। और मैंने जो बोला जो बातचीत हुई वो किस में रिकॉर्ड होता है, सीवीआर में, कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डर में। तो ब्लैक बॉक्स बेसिकली एक फ्लाइट डाटा रिकॉर्डर है, फ्लाइट इंस्ट्रूमेंट्स के जितना डाटा है वो इसमें रिकॉर्ड होता है, ठीक है। और अगर कोई एक्सीडेंट हो जाता है, एक्सीडेंट होने के बाद जब ब्लैक बॉक्स रिकवर करते हैं ना, वो चेक करने से पता चल जाएगा एक्सीडेंट से जस्ट पहले फ्लाइट के अंदर जितने इंस्ट्रूमेंट्स थे वो क्या डाटा दिखा रहे थे, उसे पता चल जाएगा कि एक्सीडेंट का कारण क्या था। वैसे जो ब्लैक बॉक्स है बहुत स्ट्रांगली और रिजिडली स्ट्रांग होता है, मतलब बहुत बड़ा क्रैश होने के बाद भी ये सर्वाइव करता है, ठीक है। Now it is black coloured heavily protected recording device. Heavily protected तो है पर इसका कलर ब्लैक नहीं है, इसका कलर ऑरेंज है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। And it is only used in aeroplanes. ये भी गलत है दोस्तों, एरोप्लेन्स में नहीं, वो रेलवेज में भी, कार्स में भी यूज करते हैं, ठीक है। अब देखिए इधर लिखा है black box is made up of two separate pieces of equipment, flight data recorder and cockpit voice recorder. तो फ्लाइट डाटा रिकॉर्डर भी है ब्लैक बॉक्स में और कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डर भी है। फ्लाइट डाटा में फ्लाइट इंस्ट्रूमेंट्स के जो डाटा है, डाटा है like air speed, altitude, vertical acceleration, fuel flow वगैरह पता चल जाएगा। सीवीआर में जितने भी कॉन्वर्सेशंस हुआ था एयरक्रू के बीच में कॉकपिट में वो रिकॉर्ड होगा, right. Now question number 11, match the following pairs, past features और लिंक। देखिए ये मैच द फॉलोइंग है, वीडियो पॉज कीजिए और आंसर बताने की कोशिश कीजिए।
Now the answer is option A three B four C two D one. देखिए जोजिला पास श्रीनगर और लेह को कनेक्ट करते हैं, Jelepla Sikkim with Tibet, Fotula Leh with Kargil, Baralacha La Lahaul district and Himachal Pradesh and Leh, sorry Lahaul district of Himachal Pradesh and Leh को कनेक्ट करते हैं बारालाचा ला। न्यूज में क्यों आया था? Border roads organisation gateway open किया है between union territories of Ladakh and Jammu and Kashmir, the Zojila pass. तो जोजिला पास रिसेंटली ओपन हुआ था बाय बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। Question number 12, consider the following statements regarding Nipun, National Initiative for Proficiency in Reading with Understanding and Numeracy Bharat Scheme. Video, which of the statements given are correct? Video pause कीजिए और आंसर बताइए। Now the answer is option A one only. देखिए निपुण नाम से ही आपको पता चल गया होगा, पता चल गया होगा। It will create an enabling environment to ensure universal acquisition of foundational literacy and numeracy. देखिए फाउंडेशनल एकदम basic literacy and numeracy provide करने का एक स्कीम है Nipun Bharat scheme. And to cover the learning needs of children from 3 to 15 लिखा है, ये गलत है दोस्तों। फाउंडेशनल लिटरेसी है, बेसिक लिटरेसी है, ये 3 टू 15 का होगा, 3 टू 9 है। बाकी सारी डिटेल्स इधर लिखा है दोस्तों, आप पढ़ सकते हो। देखिए it creates to, it aims to create an enabling environment to ensure universal acquisition of foundation literacy and numeracy so that every child achieves the desired learning competencies in reading, writing and numeracy by the end of grade 3। देखिए थर्ड ग्रेड तक जितने बच्चे हैं उन्हें लिखना, पढ़ना, बेसिक न्यूमरेसी क्या है, ये सब के बारे में आइडिया होनी चाहिए। वो इंश्योर करने के लिए government of India Nipun scheme launch किया था और टारगेट है बाय 2026-27, right. So answer is option A 1 only. Question number 13, Sarthak Yojana recently seen in the news is related to. Video pause कीजिए और आंसर बताइए। Now the answer is option B, a plan to implement national education policy 2020। अगर सार्थक का फुल फॉर्म आपको मालूम है तो आप इजीली इस आंसर, इस क्वेश्चन का आंसर दे पाओगे। सार्थक का फुल फॉर्म है students and teachers holistic advancement through quality education. तो स्टूडेंट्स एंड टीचर्स का होलिस्टिक एडवांसमेंट इंश्योर करते हैं सार्थक थ्रू क्वालिटी एजुकेशन, ठीक है। तो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 का जितने गोल्स है वो इम्प्लीमेंट करने का एक प्रोग्राम है सार्थक। बाकी डिटेल्स आप पढ़ सकते हो दोस्तों। ये न्यूज़ में क्यों आया था? रिसेंटली यूनियन एजुकेशन मिनिस्टर एक इम्प्लीमेंटेशन प्लान रिलीज किया है for school education called Sarthak, right. This is very important question. Sarthak के बारे में और भी डिटेल्स आप जान के रखिएगा, इसके बारे में क्वेश्चंस आपसे पूछ सकते हैं एग्जामिनेशंस में। अगेन एक मैच द फॉलोइंग है, रामसार साइट्स दिया हुआ है और स्टेट्स दिया हुआ है, आपको मैच करना है। वीडियो पोस्ट कीजिए और आंसर बताइए।
Now the answer is option A three B four C two D one. Thol lake Gujarat में है, Renuka lake Himachal Pradesh, Kanwar lake Bihar, Lonar lake Maharashtra. News में क्यों आया था? Thol lake recognised as Ramsar site to receive discharge from sewage treatment plant. इस तरह एक न्यूज आया था दोस्तों। वैसे आप मुझे ये क्वेश्चन का आंसर बताइए, इसमें से कौन सा लेक लेटेस्ट रामसार साइट है? Last question, which among the following is not a pillar of the export preparedness index release by the NITI Aayog? देखिए NITI Aayog export preparedness index release करते हैं। ये न्यूज़ भी हम कवर किए थे डेली न्यूज़ में, हमने ये भी बताया था कौन-कौन से स्टेट्स को टॉप अवार्ड मिला है करके। तो इनकी जो पिलर्स है, basically export preparedness index prepare करने में कुछ पिलर्स है, इसमें से कौन सा नहीं है? वीडियो पोस्ट कीजिए और आंसर बताइए। Now the answer is option C, social ecosystem. देखिए NITI Aayog in partnership with Institute of Competitiveness release करता है एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स। इसमें चार पिलर्स हैं, policy 20%, business ecosystem 40%, export ecosystem 20%, export performance 20%। इसका मतलब क्या है दोस्तों, एक एक स्टेट में एक्सपोर्ट्स को एंकरेज करने के लिए पॉलिसी क्या-क्या लिया है स्टेट गवर्नमेंट ने, बिजनेस इकोसिस्टम कि, कितना प्रोवाइड किया है, एक्सपोर्ट इकोसिस्टम कितना अच्छा प्रोवाइड किया है और एक्सपोर्ट परफॉर्मेंस क्या है एक एक स्टेट्स का। ये सारे पिलर्स के ऊपर ये एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स प्रिपेयर करते हैं। ये चार मेन पिलर्स को छोड़कर 11 सब पिलर्स भी है, export promotion policy, institutional framework, business environment, infrastructure, transport connectivity, access to finance, etcetera etcetera. और गुजरात टॉप किया था इंडेक्स को, गुजरात से सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट्स हुआ था और गुजरात स्टेट एक्सपोर्ट्स को एंकरेज करने के लिए काफ़ी अच्छे अच्छे प्लान्स लेके आया है। गुजरात के बाद सेकंड प्लेस मिला है महाराष्ट्र को, फिर कर्नाटका को। तो दोस्तों that's end of it. I hope आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.